देखो जी हम रात को भी रहते हैं डर लगता है दोपहर में भी रहते हैं डर लगता है और कोई बियाबान जंगल में।
आज हमें प्लॉट नापते हो तो हम आज ही चले जाएंगे, नहीं हमारा कोई ज़मीन विवाद का लपड़ा है, नहीं हम चौगने के लिए हमसे ये कही ही एक अधिकारी ने हम मिले हैं तो उन्होंने कही ही कि चौबीस घंटे में आपके पैसे मिल जाएंगे और आधे आधे में पड़ेंगे।
पड़े हैं नमस्कार, मैं satishsharmajafravadi जेवर एयरपोर्ट के विस्थापित गांव नगला शरीफ खां की ज़मीन पर हूं और यह गांव पूरा विस्थापित हो चुका है।
अच्छा। हमने
यहां चारों तरफ आप देखते हैं कि सिर्फ खंडहर और मिट्टी के ढेर और मकानों की नींव ही शेष हैं, लेकिन फिर भी इस गांव में एक परिवार की यहां मौजूदगी है। यह परिवार झोपड़ी में रह रहा है, खुले में रह रहा है, यहाँ बिजली की आपूर्ति नहीं है और बड़ी मुश्किलों से इस चिलचिलाती गर्मी में यह परिवार यहाँ रह रहा है। यह ऐसा एकमात्र परिवार है जो तीन गांव में से मात्र एक घर यहाँ रह रहा है। नगला शरीफ खां, नगला छीथर खां और नगला गणेशी, ये तीन नगला हैं यहाँ और तीनों नगलाओं के ग्रामीण जेवर बांगर में या कहीं अन्य स्थानों पर विस्थापित हो चुके हैं। फिर भी कुछ ग्रामीणों की समस्याएं हैं जो यहाँ ग्रामीण jewarairport की साइट पर गांव उजड़ने के बाद भी रह रहे हैं। रोही गांव में भी कुछ परिवार रह रहे हैं, हम रोही गांव की भी पड़ताल आपको दिखाएंगे, लेकिन ये एकमात्र परिवार इस गांव में रह रहा है। ये गांव के, अ, जो बुजुर्ग हैं और इनकी महिलाएं हैं और ये छोटे-छोटे बच्चे हैं, ये सब यहाँ रह रहे हैं। आखिर क्या समस्या है इनकी, नीचे सीधी बात करते हैं। लगातार पूरा वीडियो देखें, नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं और लगातार देखते रहें जेवर एयरपोर्ट के गाँव की पड़ताल satishsharmajafravadi के साथ। जी भाई, क्या नाम है आपका और क्या समस्या है, कितने लोग हैं यहाँ आप परिवार के आप जो रह रहे हैं?
हम पंद्रह बीस आदमी हैं जी पूरे परिवार के।
अच्छा अच्छा, क्या नाम है आपका?
सहारुद्दीन सनो पिलियास।
इलियास। अच्छा, तुम्हारे पापा भी ये रह रहे हैं यहाँ, तुम्हारी मम्मी है पीछे जो रह रही हैं, और ये तुम्हारा भाई है, और ये तुम्हारे बच्चे हैं।
जी हाँ। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
अच्छा अच्छा, तो ये समस्या क्या है, क्यों रह रहे हैं आप यहाँ?
हमारी समस्या है जी, हमारे प्लॉट नहीं मिले और आज से आठ महीना पहले हमारा गांव चला गया, साल भर हो गया और हम ही एक परिवार यहाँ रहेगा।
अच्छा, कितने आपका ज़मीन कितनी गई है?
हमारी ज़मीन बाईस बीघा गई जी।
बाईस बीघा गई है।
जी हाँ।
कितने खाता धारक थे उस ज़मीन में आप?
उसमें हम चार भाई थे।
चार भाई थे। तो क्या अब चारों भाइयों को प्लॉट नहीं मिले या एक को नहीं मिला या
जी। चारों पांचों को नहीं मिले जी, नहीं हमारी माता जी का, नहीं हमें मिला। रोज हाँ जी रखी।
अधिकारियों के सामने कभी आपने समस्या नहीं रखी? क्या?
जूरी कंपनी के यहाँ आते हैं, हमारे इस झोंपड़ी को भी तोड़ने के लिए आते हैं बार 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 बार, हम पे जोर जवाब ज़्यादा देते हैं कि यहाँ से चले जाओ आप। तो हम ये कहते हैं जी हम आज हमें प्लॉट नापते हो तो हम आज ही चले जाएंगे, नहीं हमारा कोई ज़मीन विवाद का लपड़ा है, नहीं हम चौगने के लिए पड़े हैं यहाँ, सिर्फ अपने प्लॉट के लिए पड़े हैं हम।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो तुम्हारा जो वहाँ जेवर बांगर में बसाया गया है वहाँ तुम्हारे प्लॉट नहीं मिले हैं?
नहीं जी, हमें प्लॉट नहीं मिले और हमारी बारह सौ मीटर ज़मीन ही तो उसमें हमें तीन सौ मीटर दिया, हमने उस पर विस्थापित नहीं किया, हमें छः सौ मीटर चाहिए जो सबको मिल लिया आधी ज़मीन, जो हक में सबको मिल ली है हमें एक निगाह से नहीं देखा गया, हमें गलत निगाह से देखा गया।
अच्छा अच्छा अच्छा, अच्छा अच्छा।
जैसे परिवार में सबको ज़मीन दिए ऐसे ही हमें देते। हमारी बारह सौ मीटर है तो छः सौ मीटर देते, जैसे सबको दिया आधी ज़मीन। और दूसरी ज़मीन हमारे सत्तर मीटर का पैसा लाल डोरा का वहाँ हाँ जी, और चार सौ मीटर का याज गया हाँ बारह सौ दो में।
हम्म हम्म
और हमारा परिवार सारा ग्यारह सौ निन्यानवे में कर दिया खेत। खेत में दिखा दिए जी हम बसे हुए, अन्य हम छोटी सी जगह में बस रहे हैं जिसमें लाल डोरा भी है और कुछ नंबर खेत का है।
हम्म।
और वो पटवारी हमसे ये खेत में उठा कर रख दिए, पैसा उनके मारे खेत में उठा कर रख दिए जी, हमारा खेत में नंबर दिखा दिया जी हाँ।
खेत में नंबर दिखा दिया।
हम पर नक्शा भी है, नक्शा के अनुसार अगर हमारे ज़मीन में लाल डोरा नहीं है तो हमें नहीं चाहिए पैसा। अगर हमारी ज़मीन में नक्शा के अनुसार लाल डोरा है तो हमें लाल डोरा का पैसा वापस चाहिए, कटौती नहीं करवाएंगे हम।
अच्छा ये अब कब तक ये कब तक यहाँ इस गांव में रहेंगे आप लगातार?
सर जब तक रहेंगे जब तक हमें प्लॉट नहीं मिलेंगे। और दो बीघा का खेत का पैसा हमारा ट्रेजरी में इनने ज़बरदस्ती डाल दिया, कोई केस विवाद नहीं है हमारा।
अच्छा, अधिकारियों से कभी कहा है आपने?
जी हाँ, बहुत कहा हमसे ये कही ही एक अधिकारी ने हम मिले हैं तो उन्होंने कही ही कि चौबीस घंटे में आपके पैसे मिल जाएंगे और आधे आधे में पड़ेंगे।
हम्म। अच्छा।
हमने कही कि हमारी दादा इलाई ज़मीन है, हम आधे आधे में पैसे नहीं डलवाएंगे।
अच्छा अच्छा।
जी हाँ, हम अपनी कागजन की पूर्ति करके देंगे। अगर सच्ची ज़मीन है तो हमारे पैसे मिल जाएंगे और एलएमसी की ज़मीन है तो वो सरकार की ज़मीन है, हमें कोई विरोध नहीं है उससे। तो हमारी सच्ची ज़मीन निकली,
अच्छा, फिर भी नहीं मिली समस्या का समाधान।
फिर भी नहीं मिली, ट्रेजरी में डाल दिया लास्ट में आके पैसा।
हम्म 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 हम्म। और ये आपके भाई हैं?
जी हाँ।
भाई क्या काम धंधा चल रहा है इस समय? ट्रैक्टर आपका खड़ा है लेकिन कोई काम।
कुछ नहीं चल रहा जी, ठाले पड़े हैं इसी के चक्कर में, परेशानी के चक्कर में किंगे ही ना जा रहे बीवी बच्चे ने छोड़ के यहाँ से।
अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ,
तो यहाँ और क्या मुश्किलें आप झेल रहे हो इस समय गाँव?
बहुत परेशानी, रात को भी आदमी तंग करे हैं, बाहर भीतर के आदमी डोले हैं, तो हम यहाँ केड़े पंसु रहते हैं।
अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा।
हाँ, अपनी टॉर्च वॉर्च बच्चे छोटे छोटे यहीं सोते हैं।
हम्म हम्म हम्म। ये सब छोटे छोटे बच्चे आपके यही रहे।
हमारे गाड़ी घोड़ा सब यहीं रहते हैं, हम कहीं नहीं जाते हैं, चौबीस घंटे यहीं मिलेंगे आप।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। और ये आपकी माता जी हैं जी, अब क्या नाम है जी आपका?
हमीना।
अमीना जी। तो अमीना जी यहाँ जंगल में रह रही हैं, यहाँ पर आसपास कोई नहीं है, अकेली महिलाएं हैं, तो डर नहीं लगता आपको? कैसे समझ, क्या क्या मुश्किलें आपको झेलनी पड़ रही हैं?
अल्लाह परेशानी तो अल्लाह ही दूर करेगा। देखो जी क्या करें, मजबूर
हम्म। और खाना वाना बनाती हैं, गर्मी में मानो बारिश वारिश आ जाए तो आपकी झोपड़ी भी टूट फूट गई है।
बस खड़े हो जाते हैं फिलिस विलिस में और क्या करते, टीन भी दोनों जगह की गिर गई, बोले क्या करता।
अच्छा अच्छा।
हाँ
बारिश ज़्यादा आती है तो फ्लैश में खड़े हो जाते हैं।
और का
अच्छा अच्छा। और बच्चे ये जो है,
रजाई लगते भीग जाते हैं तो फिर सुखा देते हैं, धूप निकलती है।
हम्म, बच्चे स्कूल नहीं जाते, छोटे छोटे बच्चे हैं, स्कूल भी नहीं जा पा रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं।
तो भाइयों देखा सुना समझा आपने, ये jewar airport के विस्थापित गांव के किसान हैं और ये एकमात्र किसान परिवार है। इसकी समस्याएं हैं, किसान ने अपना पक्ष रखा है, अधिकारी भी इस संबंध में अपना पक्ष रखेंगे तो हम ज़रूर प्रस्तुत करेंगे, लेकिन कोई ना कोई वजह तो है कि जो ये ग्रामीण अकेला परिवार इस जंगल में रह रहा है, पूरा गांव यहाँ उजड़ चुका है, पूरा गांव यहाँ से विस्थापित हो चुका है। इनके जानवर भी हैं, छोटे-छोटे बच्चे भी हैं और ये आप लकड़ी भी देख रहे हैं, नल, पानी, झोपड़ी, सारी व्यवस्था इनके पास है और जैसे तैसे इस जंगल में ये जीवन बसर कर रहे हैं। आखिर इनकी समस्या का समाधान होना चाहिए। मैं satishsharmajafravadi, जेवर एयरपोर्ट के विस्थापित गांव से। अगली पड़ताल मैं आपको रोही गांव से दिखाऊंगा, वहां भी कुछ परिवार रह रहे हैं। लगातार देखते रहें Jago Hindustan. नमस्कार।